देव भुमी द्वारकाना द्वारकादिस मंदिना जगत भुमी उपर विशार संख्यामा योजाई धर्म शबा द्वारकाना होटल सुन्दर पेलेस खाते दर्मसबामा संभोधन कर्यों शाथे बक्तो द्वारका पुछवामा आवेल अनेक सवालोना जवापण आपपामा आवे हता द्वारका खाते चाली रहली बागवत कथा संदर भे शंक्राचार्य स्री श्री निश्वलानंद सरस्वती जी पदारे हता त्यारे मुटी संख्यामा द्वारका वाश्योत था मानव महरामन उम्टी पड़या हता तेमच दर्म प्रते रस दरावता बक्तो ये प्रश्णों पुछता खुब लागणी सबर द्रश्यों सर जाया हता रविवारे संक्राचार्य जी श्री निश्वलानंद सरस्वती जी ए तिर्थ नगरी चालतु बागवत सप्तामा बागली दो हतो तथा द्वारका वाश्यों ने पुताना दर्शन आप्या हता विरो रिपोट ललीटी शिंगडिया देव भूमी द्वारका धर्म सभा के रूप में आयुजित हुआ यह दिव्य आयोजन हिंदू राश्य संग महादिवेशन के रूप में सनातन संसीर्थी के संसक्षनार्थ आयुजित किया गया है इस समयोजन में आजपुरे गुजरात प्रदेश के लोग अधिक शदिक लोग भाग लिए इसमें दस कि प्रांट के प्रतिनिती के आये हुए और वहन है और सुभी प्रतिनिदी महराश्य के से मारदर्सन कर रहे है आज ऊजальную दिव्य संभोधन में धर्म अध्यात्मराज से संबध्य जिव्याशाओं का महराश्री ने समाधान किया और दैदिक शनातन संस्तिती के विशाय में उन्होंने विस्तार पुर्वक जानकारी दी कि हमारा सनातन धर्म महान है पुरे विश्व को मारधर्शन करने वाला घर में और हमारी संस्तिती इतनी उची है कि जिसको आज भी पुरे विश्व में सब इश्मरन करते हैं साथ ही साथ उन्होंने आवान किया कि शाशन तंत्र और व्यास्पीच में सामंजस्य होता है तो राम राज्जी की स्थापना होती है आज की आवस्चता है कि परंपराप्त व्यास्पीच के अधीन जो है शाशन तंत्र हो और घर्म नियंत्रित शाशन तंत सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता हूं आप सभी अधिक अधिक कारिक्रम से लाब उठाएब